कल आई थी Yodha, Bastar, Kung Fu Panda and Murder Mubarak, जिसमें से योद्धा का सेपरेट Review मैंने ऑलरेडी कर दिया है, लेकिन इस वीडियो में बाकी तीन मूवीज का Review फटाफट एक साथ। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो मैं गया था अपनी बचपन की याद को ताजा करने। बचपन तो क्या ही कहूँ, 2008 में Kungfu पांडा की फर्स्ट मूवी आई थी एंड तब मैं 20 साल का था। लेकिन यार गोल्डन डेज थे वो, जब Animation मूवीज को देखने में बड़ा मजा आता था। एंड अब Kungfu पांडा मूवी सीरीज का फोर्थ पार्ट आया है। मैं ट्रेलर को देखने के बाद उतना ही एक्साइटेड था जितना मैं इसके फर्स्ट पार्ट को देखने के बाद था। तो मूवी देख ली है मैंने Hindi Dubbed वर्जन में एंड थ्री में। सबसे पहले तो यही बोलूंगा कि थ्री डी वीडी का चक्कर छोड़ो, सीधा टू में देखो, कोई फायदा नहीं है थ्री का, मजाक था इसका थ्री डी। टू में टिकट बुक करो और अपने पैसे बचाओ। लेकिन भाई साहब Hindi डबिंग बेहतरीन। अब बात इस मूवी की, देखो स्टोरी लाइन अच्छी है but I really missed Furious 5। उनको बिना वजह मूवी से निकाल दिया यार, या बजट का इशू था नहीं पता, क्योंकि उनकी वॉइस कास्ट हॉलीवुड एक्टर्स थे तो उनको पर्पसली बाहर कर दिया गया शायद। एनीवेज, पो को अब एक नए ड्रैगन योद्धा को चुनना है एंड खुद को गुरु उगवे जैसा बनाना है, लेकिन उसको मन से ड्रैगन योद्धा ही ज्यादा पसंद है। ऊपर से ट्विस्ट है नए कैरेक्टर्स का, जो पो के लाइफ में आती है एक चालाक लोमड़ी और एक विलन कैमेलियन, और एक नई जगह जहां पो को कोई जानता ही नहीं कि वो एक ड्रैगन योद्धा है। अब वो इससे आगे कैसे जाएगा, कहानी आगे कैसे बढ़ेगी, उसके लिए आप ये फैमिली फ्रेंडली मूवी देख सकते हो। Animation फर्स्ट मूवी से ही जबरदस्त रहा है और इसमें भी animation, VFX, CGI top notch है। इस मूवी की हाइप सच कहूं तो Bastar और योद्धा से ज्यादा है, क्योंकि Bastar तो खाली पीली शो था, योद्धा में 10-12 लोग आए थे, बट Kungfu पांडा के लिए शो ऑलमोस्ट हाउसफुल था भाई साहब। बट हाँ, अगर ये मूवी देखने का प्लान कर रहे हो तो इसके पहले के तीन मूवीज भी जरूर देख लेना, लिंक्ड है एक्चुअली एक दूसरे से। मेरी तरफ से इस मूवी को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। अब बात Netflix पर आई फिल्म Murder Mubarak की, लेकिन वो कहते हैं ना, नाम बड़े दर्शन छोटे। इसके कास्ट को देखोगे तो they are one of the finest, but story line and screen play one of the weakest. क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है, कुछ अता पता नहीं है। पहले 20 मिनट में ही आपका दिमाग खराब हो जाएगा और आप मूवी को बंद कर दोगे। हालांकि अच्छे खासे ट्विस्ट एंड टर्न्स है, जैसे जैसे Suspense खुलता है and climax is also good, but story को बिल्डअप करने में ही इतना टाइम लगाओगे तो ऑडियंस तो बोर हो ही जाएगी ना। फिल्म में अच्छा खासा Suspense है बट इसका स्क्रीन प्ले काफी वीक था। एंड हाँ, फिल्म में गालियां है, कुछ एक वल्गर सीन्स भी है, तो फैमिली फ्रेंडली तो ये मूवी नहीं है। ओवरऑल देखते हुए मैं दूंगा इस मूवी को 2 आउट ऑफ 5 स्टार्स। तीसरी मूवी देखी मैंने Bastar, अ नक्सल स्टोरी, जो बेसिकली एक रियल जगह की Real story से इंस्पायर्ड फिल्म है, छत्तीसगढ़ के Bastar की, जहां नक्सलवादियों की जो निर्दयता दिखाई है ना भाई, ऐसा कुछ स्क्रीन पर दिखाने के लिए भी जिगरा चाहिए। एक सीन में एक नक्सल किसी को मार रहा है एंड ऐसे मार रहा है ना कि अगर आप कमजोर दिल वाले हो तो या तो अपनी आंखें बंद कर लोगे या और भी ज्यादा कमजोर दिल वाले हो तो थिएटर के बाहर निकल जाओगे कि नहीं भाई, एनिमल में दिखाया हुआ ब्रूटल अजीज तो फालतू है, फेक है। यहां जो ब्रूटल मर्डर्स दिखाए हैं ना भाई, रूह कांप जाएंगी आपकी। शरीर के टुकड़े टुकड़े करते हुए दिखाया है भाई साहब, ऐसे मानो वो किसी मुर्गे या बकरे को मार रहा हो, काट रहा हो। फिल्म स्टार्ट होते ही उस जगह की रियल फुटेजेस एंड न्यूज वगैरह दिखाई गई है, जिससे इसको रियलिटी के साथ जोड़ने में आसानी हो। वहां नक्सलवादी क्या करते थे, उसका स्क्रीन प्ले और वो जैसे दिखाया गया है भाई, वो आदिवासियों को ऐसे ही मार दे रहे हैं। तिरंगा फहराया तो मारेंगे, रोड को तोड़ेंगे, जवानों को मारेंगे, किसी और की फैमिली से एक लड़का अपने साथ जोड़ देंगे, नहीं दिया वो लड़का तो अगेन मारेंगे। ऐसी हैवानियत दिखाई है कि भाई आप यकीन नहीं करोगे। सभी एक्टर्स का परफॉर्मेंस टॉप नॉच है, बट मूवी ए रेटेड है, सो फैमिली में बड़ों के साथ तो देख सकते हो, लेकिन 16 साल से अगर कम उम्र वाले बच्चे हो आप तो मत देखना प्लीज। ओवरऑल देखते हुए मैं इस मूवी को आराम से 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स देना चाहूंगा। बाकी आपने ये सभी मूवीज देखी है कि नहीं मुझे जरूर बताना, और इन सभी मूवीज का डिटेल डिस्कशन सुनना है तो मेरे पॉडकास्ट चैनल दिल दोस्ती सिनेमा को यहां क्लिक करके विजिट जरूर कर लेना और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।